बिसमिल्लायरमाने रहीम आस्सामालेकूम कैसे हैं आप सब लोग मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ आप सब की कि आप अपना कीमती वक्त मेरी वीडियो देखने के लिए निकालते हैं बहुत शुक्री आप सब का आज हम बेसन के लटू बना रहे हैं बहुत चटपट से तय सब्सक्रीलायर हो जाते हैं बड़े डिलिशेस से सब बनते हैं। देखिए मैंने एक पैन में वन थर्ट कप की लिया है। यहां पर हाफ कप बेसन अड़ कर रहे हैं उसमें इसमें बहुत अच्छे से बूलेंगे बेसन में बिल्कुल लंस ना रहे हैं इस तरह से इसको कर लेंगे इस चीज का आप खास ख्याल रखिएगा के लंस ना हो बिलकुल भी बेसन को जब तक बूनेंगे जब तक इसमें बहुत अच्छे से खुश्पू नहीं आने लगेगी मेरे चैनल को जिसमें सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताके आने वाली अपडेट्स आपको मिल सकें मुझे कॉमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा देखें बड़ी अच्छी सी खुश्पू आ रही है इस वखत इसमें और कलर भी चेंज होने लगाए बैसन का फोड़ा साभी हम इसे और पूनेंगे फिर हम इसको उतार लेंगे देखें हो गया हमारा इसको हम बिल्कुल ठंडा कर लेंगे देखें ठंडा हो गया है और इसके अंदर मैंने जितना वेसन लिया था उतना ही में कैस्टर शुगर एड़ करेंगे थोड़े से मैंने बादाम काटे हैं थोड़े से काजू मैंने काटे इसके अंदर दस से बारा बादाम दस से बारा काजू और वन फो टीस्पून एलाइची पॉडर एड़ कर ले ताकि शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए इसके अंदर मैंने जल्दी की विज़ा से इसको फ्रेज में रख दिया था थंडा करने के लिए आप चाहे तो रूम टेमपरेचर पर भी इसको ठंडा कर सकते लेकिन ठंडे में शुगर मिलाईएगा वरना वो पानी छोड़ देती शुगर गरम में बिल्कुल शुगर नहीं मिलाईएगा वरना लेट्डू आपके बनेंगे नहीं बिल्कुल भी यह देखें बहुत अच्छे से मिक्स कर लिए आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा कई दिन तक यह चल जाते हैं देखें हम लड्डू बना लेते हैं अभी गर्मी है बहुत जादा यहां पर तो इसलिए थोड़ा सा इसको लग रहे हैं वरना इसको थोड़ी दे फ्रिज में रख देंगे बिल्कुल सैट हो जाएंगे यह देखें हमारे लड्डू बन चुक कितने जबर्दस से लड्डू तयार हो चुके हैं हमारे देखें कितना जबर्दस सा कलर आया है कितने जबर्दस से लड्डू तयार हुए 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 और बन गए ना कितने जट पट से मेरे इंस्टाग्राम को भी आप फॉलो करें मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ टेक कियर अलाहाफेज